जय हिंद। आज की इस वीडियो में हम पीयूषम के अंतिम चैप्टर जो कि हमारा शास्त्रकारा पाठ है, इसको आज हम हिंदी में डिस्कस करने वाले हैं। अभी तक हमने पाठ तेरह तक को हिंदी में डिस्कस कर लिया और इसके सभी ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव क्वेश्चन को क्वेश्चन को भी डिस्कस कर लिया। आपने नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट सेक्शन में जाकर देख सकते हैं या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहाँ से भी देख सकते हैं। देखिए, जो हमारा पाठ पाठ है शास्त्रकारा, वह एक संवादात्मक पाठ है। संवादात्मक का अर्थ होता है वह पाठ जो संवाद के रूप में लिखा गया है। संवाद का अर्थ होता है बातचीत के रूप में लिखा गया है। देखिए, हम पाठ परिचय को डिस्कस कर लेते हैं। ये हमारा पाठ परिचय है। देखिए, कहा गया है कि भारतवर्ष में शास्त्रों की एक महान परंपरा सुनी जाती है। जो हमारा देश भारतवर्ष है, उसमें शास्त्रों के बारे में काफ़ी कुछ सुना जाता है। शास्त्र सभी ज्ञान के प्रमाणित स्रोत स्वरूप हैं। जो शास्त्र है, ऐसा माना जाता है कि जो सभी ज्ञान है वह शास्त्र से ही उत्पन्न हुए हैं। इस पाठ में प्रमुख शास्त्रों और उनके प्रवर्तकों का एक शिक्षाप्रद विवरण है। यह जो हमारा पाठ है शास्त्रकारा, इस पाठ में प्रमुख शास्त्रों और उनके प्रवर्तकों के बारे में दिया गया है। इस पाठ में मनोरंजन के लिए प्रश्नोत्तर शैली अपनाई गई है। जो हमारा पाठ है शास्त्रकारा, उसे किस शैली में लिखा गया है? तो प्रश्नोत्तर शैली में लिखा गया है। और किस लिए लिखा गया है? तो मनोरंजन के लिए लिखा गया है, ताकि इसके पढ़ने वाले जो पाठक हैं वो बोर ना हो। यहाँ से हमारा पाठ स्टार्ट होता है और देखिए दिया गया है कि शिक्षक वर्ग में प्रवेश करते हैं और छात्र आदरपूर्वक उनका अभिवादन करने के लिए खड़े हो जाते हैं। यहाँ से क्वेश्चन पूछता है कि किसका अभिवादन करने के लिए छात्र खड़े हो जाते हैं? तो शिक्षक का आदर करने के लिए छात्र खड़े हो जाते हैं। और एक और क्वेश्चन पूछता है, इस प्रकार क्वेश्चन पूछ देगा कि कि शिक्षक का अभिवादन करने के लिए कौन खड़े हो जाते हैं? तो शिक्षक का अभिवादन करने के लिए छात्र खड़े हो जाते हैं। देखिए, क्लास कक्षा में वर्ग में शिक्षक प्रवेश करने के बाद कहते हैं सभी लोग बैठ जाएं, आज आप लोगों का, सॉरी यहाँ पे का होगा, आज आप लोगों का परिचय संस्कृत शास्त्रों से होगा। शिक्षक कक्षा में प्रवेश करते हैं, वर्ग में प्रवेश करते हैं और बोलते हैं कि आज हम लोग संस्कृत शास्त्रों के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तभी एक छात्र युवराज बोलता है कि गुरुदेव शास्त्र क्या है? गुरुदेव से पूछता है कि गुरुदेव शास्त्र क्या है? तो देखिए फिर गुरुदेव बोलते हैं कि शास्त्र शास्त्र ज्ञान शासक का नाम है, अर्थात जो ज्ञान पर शासन करता है उसी को शास्त्र कहा गया है। ऐसा कौन कहता है? तो ऐसा शिक्षक कहते हैं। मनुष्य को यह कर्तव्य अकर्तव्य विषयों की शिक्षा देता है। बताते हैं शिक्षा शिक्षक कि जो शास्त्र है वह मनुष्य को अकर्तव्य और कर्तव्य विषयों की शिक्षा देता है, अर्थात क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए इस विषय का ज्ञान कराता है शास्त्र। शास्त्र को इस समय अध्ययन विषय कहा जाता है। देखिए हमारा आधुनिक जो समय है इस समय में शास्त्र को अध्ययन विषय भी कहा जाता है। पश्चिमी देशों में इसे अनुशासन डिसिप्लिन भी कहते हैं। जो पश्चिमी देश है वहाँ पे इसे अनुशासन डिसिप्लिन भी कहा जाता है। देखिए जो हम लोग डिसिप्लिन स्कूल में डिस्कस करते हैं, केवल डिसिप्लिन का मतलब वही नहीं होता है। डिसिप्लिन का एक और मतलब होता है जब हम किसी सब्जेक्ट में प्रॉपर रिसर्च करते हैं, उसे रीड करते हैं और उसको ट्रेनिंग वेनिंग देते हैं, तो उसी को अनुशासन कहा जाता है। और उसे भी एक सब्जेक्ट के रूप में आप देख सकते हैं कि अनुशासन का मतलब ही सब्जेक्ट होता है। इसके बाद भी शास्त्र का लक्ष्य धर्मशास्त्र में इस प्रकार है। देखिए धर्मशास्त्र में इसके बारे में क्या कहा गया है, तो धर्मशास्त्र में इसके बारे में कहा गया है कि मनुष्य को जिससे संसारिक विषयों में अनुरक्ति अथवा विरक्ति अथवा मानव रचित विषयों का उचित ज्ञान मिलता है उसे धर्मशास्त्र कहा जाता है। तात्पर्य यह है कि जिस शास्त्र से किसी आचरण को अपनाने तथा किसी आचरण को त्यागने का ज्ञान प्राप्त होता है उसे धर्मशास्त्र कहा जाता है। देखिए कहा गया है कि जिस शास्त्र से किसी आचरण को अपनाने अर्थात कोई अच्छा का कोई अच्छा चीज़ है उसे ग्रहण करने और कुछ त्यागने का ज्ञान प्राप्त होता है उसी को धर्मशास्त्र कहा गया है। देखिए आगे वार्ता में क्या होता है। आगे वार्ता में अभिनव नाम का छात्र कहता है कि अर्थात शास्त्र मनुष्य को कर्तव्य और अकर्तव्य का ज्ञान कराता है। शास्त्र वेद के समान नित्य अर्थात अविनाशी होता है अथवा ऋषि ऋषि ऋषियों मुनियों द्वारा प्रणीत या रचित शास्त्र कृत्रिम होता है। अभिनव एक छात्र है, वह बोलता है कि शास्त्र मनुष्य को कर्तव्य और अकर्तव्य का ज्ञान कराता है। शास्त्र वेद के समान नित्य अर्थात अविनाशी होता है अथवा ऋषियों मुनियों द्वारा प्रणीत अर्थात रचित शास्त्र कृत्रिम होता है, ऐसा अभिनव बोलता है। तत्पश्चात शिक्षक बोलते हैं, शिक्षक बोलते हैं कि सही जानते हो वत्स, वत्स का अर्थ होता है बालक, सही जानते हो बालक, कृत्रिम शास्त्रों की रचना ऋषि मुनियों या अन्य विद्वानों ने की है। उसकी वार्ता को सुनकर शिक्षक बोलते हैं कि सही बोलते हो तुम, जो कृत्रिम शास्त्र है उनकी रचना ऋषि मुनियों और ऋषियों के द्वारा और अन्य विद्वानों के द्वारा किया गया है। सर्वप्रथम छह वेदांग शास्त्र हैं। यहाँ से क्वेश्चन पूछता है कि वेदांग कितने हैं, तो वेदांग छह हैं। और कौन कौन से हैं, तो शिक्षा, कल्प, व्याकरण, निरुक्त, छंद और ज्योतिष। बोलते हैं शिक्षक कि सर्वप्रथम छह वेदांग शास्त्र हैं, वे हैं शिक्षा, कल्प, व्याकरण, निरुक्त, छंद और ज्योतिष। तभी एक छात्र इमरान बोलता है, गुरुदेव इन विषयों के लेखक कौन हैं? देखिए फिर गुरुदेव क्या बोलते हैं, फिर गुरुदेव बोलते हैं कि तुम लोग सावधान होकर सुनो। छात्र सबसे बोलते हैं कि तुम लोग सावधान होकर सुनो। शिक्षा उच्चारण क्रिया का ज्ञान कराता है, जो शिक्षा है उससे हमें बोलने की क्रिया का ज्ञान प्राप्त होता है, ऐसा शिक्षक बताते हैं। पाणिनि शिक्षा उसका प्रसिद्ध ग्रंथ है। शिक्षा का प्रमुख ग्रंथ कौन सा है? पाणिनि शिक्षा। और इसके लेखक कौन है? तो पाणिनि है। कल्प सूत्रात्मक कर्मकांडी ग्रंथ है। देखिए यहाँ से क्वेश्चन पूछता है कि कौन सा ग्रंथ कर्मकांडी ग्रंथ है, तो कल्प एक कर्मकांडी ग्रंथ है, याद कर लीजिएगा। बोधायन, भरद्वाज, गौतम, वशिष्ठ आदि इस शास्त्र के रचयिता हैं। जो कल्प जो कल्प ग्रंथ है इसके रचयिता कौन कौन से हैं, तो बोधायन, भरद्वाज, गौतम और वशिष्ठ। पाणिनिकृत व्याकरण प्रसिद्ध है, जो पाणिनि ने व्याकरण लिखा है वह काफी प्रसिद्ध है। निरुक्त का कार्य वेद के अर्थों को, वेद के अर्थों का ज्ञान कराना है। देखिए जो निरुक्त है, जो, जो निरुक्त वेदांग है उसका अर्थ होता है वे, वेदार्थ बोध। वेदार्थ बोध अर्थात वेद के अर्थ का बोध कराने वाला। वह वेदांग जो वेद के अर्थ का बोध कराता है उसे निरुक्त कहा जाता है। निरुक्त का अर्थ भी वेदार्थ बोध होता है, इसे याद कर लीजिएगा। इसके रचयिता यास्क हैं। निरुक्त के रचयिता कौन है? यास्क हैं। छंद शास्त्र पिंगल रचित सूत्रात्मक ग्रंथ से प्रारंभ होता है। छंद शास्त्र के रचयिता कौन है? तो छंद शास्त्र के पिंगल रचयिता हैं। ज्योतिष शास्त्र लब्ध रचित वेदांग के ज्योतिष ग्रंथ से प्रारंभ होता है। ज्योतिष शास्त्र के रचयिता कौन है? तो लब्ध हैं। तभी एक छात्र बोलता है अब्राहम, ये सब सुनने के बाद क्या ये सभी शास्त्रकार हैं? तब देखिए शिक्षक क्या बोलते हैं? शिक्षक बोलते हैं कि नहीं नहीं, ये प्रवर्तक हैं। प्रवर्तक अर्थात पहल करने वाले या संस्थापक हैं, जिन्होंने इसकी शुरुआत की है उसे प्रवर्तक कहा जाता है। वास्तव में इन शास्त्रों के प्रवर्तभिति, प्रवर्तभिति अर्थात आगे ले जाने वाले या फिर उत्तराधिकारी, जो जो इन वेदांगों पर आगे कार्य किए हैं उनको ही प्रवर्तभिति कहा जाता है। जो आगे इन्हें को ले जाने वाले हैं उनके द्वारा एक महान परंपरा का निर्वहन किया गया है। इसके अलावा इस देश में छह वे छह दर्शन शास्त्र को भी प्रारंभ किया गया है। देखिए वेदांग के बाद बताते हैं शिक्षक कि हमारे देश में इसके अलावा अर्थात वेदांग के अलावा छह दर्शन शास्त्र को भी प्रारंभ किया गया है। तब देखिए एक श्रुति छात्रा है, वह पूछती है कि आचार्यवर दर्शन शास्त्र के प्रवर्तक और शास्त्रकार कौन है? तब देखिए शिक्षक क्या बोलते हैं। शिक्षक बोलते हैं कि सांख्य दर्शन के प्रवर्तक कपिल मुनि हैं, योग दर्शन के पतंजलि हैं। इसी तरह गौतम ने न्याय दर्शन की रचना की और कनाद ने वैशेषिक दर्शन की, जैमिनी ने मीमांसा दर्शन की और बादरायण ने वेदांत दर्शन की रचना की। इन सभी के सौ से अधिक व्याख्याता और स्वतंत्र ग्रंथ के रचनाकार हैं। ये जो हमारे वेद, ये जो हमारे दर्शन शास्त्र हैं, इन सभी के अलावा ये जो छह मुनि दिया गया है, कपिल, पतंजलि, गौतम, कनाद, जैमिनी, बादरायण, इनके अलावा भी सौ से भी अधिक व्याख्याता और स्वतंत्र ग्रंथ के रचनाकार हैं हमारे देश में। तब गार्गी पूछती है, तब गार्गी फिर बोलती है कि गुरुदेव आप वैदिक शास्त्रों के बारे में क्यों नहीं बोलते? फिर देखिए जो गार्गी है वो बोलती है कि आप, सॉरी वैज्ञानिक लिखा है यहाँ पे, वैज्ञानिक शास्त्रों के बारे में क्यों नहीं बोलते? तो देखिए शिक्षक क्या बोलते हैं, शिक्षक बोलते हैं कि उचित बोली हो, अर्थात तुम सही बोली हो। प्राचीन भारत में विज्ञान की विभिन्न शाखाओं के ग्रंथों की रचनाएं हुई हैं। जो हमारा विज्ञान है उसके जो विभिन्न शाखाएं हैं, जीव विज्ञान, भौतिक विज्ञान, आयुर्वेद शास्त्र, इन सभी का भी, इन सभी के ग्रंथों की भी रचना हुई है हमारे प्राचीन भारत में। आयुर्वेद शास्त्र में चरक संहिता और सुश्रुत संहिता तो शास्त्रकार के नाम से ही प्रसिद्ध है। जो चरक संहिता है और सुश्रुत संहिता है, इनके जो रचनाकार हैं, ये, ये जो ग्रंथ है ये अपने रचनाकार के नाम से ही प्रसिद्ध हैं, ऐसा शिक्षक कह रहे हैं। देखिए जो सुश्रुत संहिता है वो सुश्रुत के द्वारा लिखा गया है और जो चरक संहिता है वो चरक के द्वारा ही लिखा गया है। उसमें ही रसायन विज्ञान और भौतिक विज्ञान अंतर्भूत हैं, अंतर्भूत अर्थात समाहित हैं। ये जो संहिता लिखा गया है चरक संहिता और सुश्रुत संहिता, इसी में रसायन विज्ञान और भौतिक विज्ञान, विज्ञान के विषयों के बारे में चर्चा की गई है। ज्योतिष शास्त्र में भी खगोल विज्ञान, गणित इत्यादि शास्त्र हैं। जो ज्योतिष शास्त्र है उसमें खगोल विज्ञान और गणित के बारे में भी चर्चा की गई है। आर्यभट्ट की ग्रंथ आर्यभट्टीय नाम से विख्यात है। इस तरह ब्राह्महीर, ब्राह्महीर की बृहत संहिता, ब्राह्महीर की कौन सा ग्रंथ है तो बृहत संहिता विशाल ग्रंथ है जिसमें अनेक विषयों का समावेश है। देखिए ब्राह्महीर ने किस ग्रंथ की रचना की है तो बृहत संहिता की रचना की गई की है जिसमें अनेक विषयों का समावेश है, अर्थात अनेक विषय उसमें समाहित हैं।
वास्तुशास्त्र भी यहाँ व्यापक शास्त्र है। जो बृहत संहिता है, ब्राह्मण के द्वारा लिखा गया बृहत संहिता, उसमें वास्तुशास्त्र के भी बारे में दिया गया है। कृषि विज्ञान, कृषि विज्ञान पराशर के द्वारा रचित है। जो कृषि विज्ञान है वह किसके द्वारा रचित है? तो पराशर के द्वारा रचित है। वस्तुतः शास्त्रों की संख्या कम नहीं है। शिक्षक बताते हैं कि शास्त्र जो है वो बहुत ज़्यादा है हमारे देश में, उनकी संख्या कम नहीं है। अब देखिए जो वर्ग नायक है अर्थात जो क्लास मॉनिटर है वो बोलता है कि गुरुदेव आज बहुत जानकारी मिली, प्राचीन भारत का, प्राचीन भारत का गौरव अत्यंत समृद्ध है। देखिए जो वर्ग नायक है अर्थात जो क्लास मॉनिटर वह बोलता है कि गुरुदेव आज के लिए बहुत हुआ, हमने आज जाना कि प्राचीन जो भारत है उसका गौरव अत्यंत समृद्ध है। शिक्षक वर्ग से बाहर जाते हैं, छात्र उनके पीछे जाते हैं। इस प्रकार ये चैप्टर को हमने हिंदी में डिस्कस कर लिया। नेक्स्ट वीडियो में हम इसके ओब्जेक्टिव क्वेश्चन की चर्चा करेंगे, जिसे देखने के लिए आपका हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के साथ। धन्यवाद।